नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती के घर पहुँची प्रियंका गांधी। बता दें, शनिवार को पूर्व मुख्यमंत्री मायावती की मां का निधन हो गया। उनके पार्थिव शरीर को दिल्ली स्थित आवास पर रखा गया है। इसी बीच कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा आज मायावती के दिल्ली स्थित आवास पर पहुँची और उनकी मां के निधन पर संवेदनाएँ व्यक्त की। इस दौरान वहां पर राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा भी मौजूद रहे। बता दें, मायावती की मां रामरति का हृदय गति रुकने से निधन हो गया था। उनकी मां की उम्र बानवे वर्ष की थी और पिछले कुछ दिनों से वो अस्वस्थ चल रही थी। शनिवार को मायावती अपनी मां के निधन की खबर मिलते ही नई दिल्ली के लिए रवाना हो गई थी। बता दें, बसपा के राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्र ने रामरति के निधन की खबर ट्विटर पर साझा करते हुए गहरा दुख भी जताया था। उन्होंने बताया कि अंतिम संस्कार परिवार के अन्य सदस्यों के एकत्र होने के बाद रविवार को किया जाएगा। उनका पार्थिव शरीर अंतिम दर्शन के लिए त्यागराज मार्ग नई दिल्ली में रखा गया है। मायावती की मां के निधन की सूचना सार्वजनिक होने पर प्रियंका गांधी ने ट्वीट भी किया था। ट्वीट करके कहा था कि बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती की माताजी रामरति जी के निधन का दुखद समाचार मिला। ईश्वर उन्हें श्री चरणों में स्थान दे एवं इस दुख की घड़ी में परिजनों को कष्ट सहने का साहस दें। वहीं मायावती के मां के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी एवं कांग्रेस की अध्यक्ष सोनिया गांधी ने भी मायावती से फोन पर बात की और उनकी मां रामरति के निधन पर शोक संवेदना प्रकट की। मायावती की मां के निधन पर प्रियंका गांधी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ समेत कई नेताओं ने ट्वीट कर शोक संवेदना प्रकट की। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शोक संवेदना व्यक्त करते हुए ट्वीट करते हुए लिखा कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एवं बसपा की राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती जी की पूज्य माताजी श्रीमती रामरति जी का निधन अत्यंत दुखद है। प्रभु श्री राम दिवंगत पुण्य आत्मा को अपने श्री चरणों में स्थान व शोकाकुल परिजनों को यह अथाह दुख सहने की शक्ति प्रदान करें। वहीं सोनिया गांधी ने भी मायावती की मां के निधन पर उन्हें शोक संदेश लिखकर भी भेजा है।